नमस्कार, क्विक न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूं वीरत दुबे। आइए जानते हैं रीसेट और VEDAS के बारे में, जिनका कृषि में होने वाला है उपयोग। हाल ही में केंद्रीय मंत्री Narendra Singh Tomar और राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने औपचारिक रूप से कृषि के लिए RISAT-1A उपग्रह के डाटा उत्पादों और सेवाओं को जारी किया है। इस दौरान कृषि निर्णय समर्थन प्रणाली यानी कृषि डीएसएस विकसित करने के लिए कृषि और किसान कल्याण विभाग और अंतरिक्ष विभाग के बीच एक समझौता ज्ञापन पर भी हस्ताक्षर किए गए हैं। उपग्रह RISAT-1A और VEDAS का उपयोग कृषि निर्णय समर्थन प्रणाली विकसित करने के लिए किया जाएगा। अब सभी हितधारक अपनी साक्ष्य आधारित निर्णय लेने की क्षमता बढ़ाने के साथ ही भूस्थानिक प्रौद्योगिकियों और संबंधित डेटाबेसों का उपयोग कृषि के लिए कर पाएंगे। इसके अंतर्गत आईएसआरओ यानी इसरो के भुवन जियो प्लेटफॉर्म और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी आईसीएआर की प्रणालियों का एकीकरण किया जाएगा। अंतरिक्ष विज्ञान के माध्यम से कृषि के क्षेत्र में यह एक नई क्रांति की शुरुआत है। यह पहल कृषि के क्षेत्र में उत्पादन को सुधारने और उत्पादकता को बढ़ाने में मददगार साबित होगी। साथ ही इससे उत्पादन की गुणवत्ता बढ़ेगी, जिससे निर्यात के नए अवसर भी बढ़ेंगे। इसरो का VEDAS यानी visualisation of earth observation data and archival system platform भूस्थानिक अनुप्रयोगों और अंतरिक्ष जनित सेंसर का उपयोग कर किसी क्षेत्र का डाटा एकत्र करता है। इसरो का RISAT-1A उपग्रह अत्याधुनिक माइक्रोवेव रिमोट सेंसिंग Satellite है, जो दिन और रात दोनों के दौरान सतह की विशेषताओं की इमेजिंग को सक्षम बनाता है। RISAT-1A उपग्रह सभी मौसम की स्थिति में काम करने और Satellite इमेज लेने में सक्षम है। RISAT-1A का डाटा कृषि, जैव संसाधन, पर्यावरण, जल संसाधन और आपदा प्रबंधन के लिए निर्णय समर्थन प्रणाली विकसित करने में अत्यंत उपयोगी होगा। RISAT-1A को अर्थ ऑब्जर्वेशन Satellite 04 यानी EOS 04 के नाम से भी जाना जाता है। आपको बता दें कि भारत कृषि उत्पादन में दुनिया भर में दूसरे स्थान पर है। 2018 के आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार कृषि क्षेत्र का 50% से अधिक को रोजगार प्रदान करने और जीडीपी में 17% का योगदान दिया है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।